हेलो दोस्तों, आज का वीडियो में आप लोग को स्वागत है। आज हम Aglonema के बारे में बात करेंगे। Aglonema एक बहुत ही खूबसूरत इंडोर प्लांट है। तो आज हम आपके साथ इस प्लांट का repotting कैसे करें उसका बारे शेयर करेंगे। Aglonema की बहुत सी वैरायटी आते हैं और सभी की सभी वैरायटी दिखने में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। तो ये देखिए मेरे पास कुछ वैरायटीज हैं। यह है रेड वैलेंटाइन Aglonema, इसका कलर देखिए कितना डीप रेड कलर की है। और यह है पिंक Aglonema, ये दोनों दिखने में ऑलमोस्ट सेम लगते हैं। और यह है लिपस्टिक Aglonema, इसके साइड में देखिए एक रेड कलर की लाइन सी है। और यह है स्नो व्हाइट Aglonema. और ये वाला Aglonema का नाम मेरे को ठीक से नहीं पता है, तो इसके बारे में ठीक से नहीं जानती हूँ। और सभी की सभी Aglonema दिखने में ऑलमोस्ट सेम और बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। Aglonema के लिए बहुत ज़्यादा बड़ा पॉट नहीं चाहिए और इसका जो होल, ड्रेनेज होल थोड़ा बड़ा होना चाहिए। इसमें पानी होल्ड होके नहीं रहना चाहिए। इसके लिए हमेशा ऑयल ड्रेन सॉइल ही चाहिए। Aglonema के लिए सॉइल मिक्सचर की बात करें तो मैं इसमें 50% गार्डन सॉइल, 50% सैंड और 40% काव डंग का इस्तेमाल की हूँ। मैं हमेशा काव डंग का ही इस्तेमाल करती हूँ, जो कि अच्छी तरह से डिकम्पोस्ट होना चाहिए। इसके साथ साथ आप लोग फंजीसाइड्स का इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा। मैं हमेशा साफ फंजीसाइड्स ही इस्तेमाल करती हूँ। कुछ दिन पहले मैं ये लिपस्टिक Aglonema खरीद के लाई थी और मैं बहुत दिन से इसको ख़रीदना चाहती थी, तो आज मैं इसका repotting करूँगी। मेरा सोइल और प्लॉट रेडी है। तो जब पॉली बैग से हम इसको निकालेंगे तो थोड़ा सावधानी से निकालें ताकि ये प्लांट को किसी प्रकार की डिस्टर्ब ना हो। और इसको हम लगा देने के बाद हम इसको एक बार अच्छी तरह से पानी दे देंगे। और आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं आने वाला वीडियो में। बाय।